हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Exam365 में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आइए देखते हैं आज के current affairs. आज की डेट में जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं उन सबको हम लोग डिस्कस करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है, प्रतिदिन रोज सुबह आपको 7 से 8 के बीच में उस दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs होते हैं वो हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो आइए देखते हैं आज के current affairs.
हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। आज है 9 मई 2020। तो आज की डेट से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं current affairs के, वो सब मैं लेके आया हूँ। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से रूस विजय दिवस कब मनाया जाता है? 7 मई, 8 मई, 9 मई, 10 मई। सही ऑप्शन है ऑप्शन सी, 9 मई को रूस विजय दिवस मनाया जाता है। इसको रूस का डॉन विक्ट्री डे के रूप में भी जाना जाता है। इसका आयोजन दूसरे विश्व युद्ध के दौरान नाजी जर्मनी पर रूस की जीत के याद के रूप में मनाया जाता है। दूसरा प्रश्न है, निम्न में से विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? 7 मई, 8 मई, 9 मई। सही ऑप्शन है ऑप्शन सी, 9 मई। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 9 मई को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसका आयोजन दुनिया भर में लुप्त होती प्रजातियों और प्रवासी पक्षियों में आई कमी को ध्यान में रखकर मनाया जाता है। तीसरा प्रश्न है, निम्न में से विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? 7 मई, 8 मई, 9 मई, 10 मई। सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, 8 मई को। विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसका आयोजन जीन हेनरी ड्यूनेंट के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। उनका जन्म 8 मई 1828 में हुआ था। जीन हेनरी ड्यूनेंट ने मानवता की बिना भेदभाव सेवा के लिए रेड क्रॉस अभियान की शुरुआत की थी। चौथा प्रश्न, निम्न में से विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? 7 मई, 8 मई, 9 मई, 10 मई। सही ऑप्शन है ऑप्शन सी, 9 मई को। प्रतिवर्ष 8 मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है। ये थोड़ा इसमें करेक्शन है, 9 मई, ये 8, 9 मई, 9 मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है। इसका उद्घाटन उद्देश्य थैलेसीमिया एक आनुवांशिक रोग के बारे, थैलेसीमिया जो है एक आनुवांशिक रोग है, के बारे में लोगों को जागरूक करना है। इस वर्ष की विश्व थैलेसीमिया दिवस की थीम जो थी वो the dawning of a new era for thalassemia, time for a global effort to make novel therapies accessible and affordable to patients है। आगे बढ़ने से पहले जो भी मित्र हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे इसी तरह के महत्वपूर्ण current affairs प्रतिदिन आप तक पहुंचते रहें। पांचवा प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश ने लॉन्ग मार्च 5B रॉकेट और एक डीप स्पेस स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया है?
उत्तर कोरिया, रूस, चीन, जापान। सही ऑप्शन है ऑप्शन सी चीन। हाल ही में चीन ने देश, चीन ने लॉन्ग मार्च 5B rocket सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। चीन ने भविष्य में होने वाले अंतरिक्ष गतिविधियों के लिए एक डीप स्पेस स्पेसक्राफ्ट भी लॉन्च किया है। छठा प्रश्न है, हाल ही में किसे इराक का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? Mustafa Ali Kadhimi, Adel Abdul Mahdi, Mohammed bin Rashid Al Maktoum, इनमें से कोई नहीं। सही ऑप्शन है ऑप्शन है मुस्तफ़ा अल कदीमी। हाल ही में मुस्तफ़ा अल कदीमी को इराक का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। नवंबर 2019 में एडल अब्दुल महदी ने प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दिया था। मुस्तफ़ा अल कदीमी को प्रधानमंत्री बनाने का फैसला इराक की संसद ने लिया है। सातवां प्रश्न, हाल ही में यूएनईपी ने गुडविल एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया है? दिया मिर्जा, आलिया भट्ट, स्वरा भास्कर, दीपिका पादुकोण। सही ऑप्शन है ऑप्शन है दिया मिर्जा को। हाल ही में यूएनईपी, यूएनईपी का फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम अथवा United Nations Environment Programme, same ही है दोनों, ने 2022 तक के लिए गुडविल एम्बेसडर के रूप में दिया मिर्जा को नियुक्त किया है। आठवां प्रश्न है, हाल ही में विशाखापट्टनम गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? Styrene gas, methane gas, sulphur dioxide gas, helium gas. सही ऑप्शन है ऑप्शन है स्टायरीन गैस। हाल ही में हुए विशाखापट्टनम के एलजी पॉलीमर प्लांट में हुई गैस त्रासदी में कई लग, लगभग 11 लोगों की जान चली गई थी। इस गैस त्रासदी में स्टायरीन गैस का रिसाव हुआ था। नौवां प्रश्न है, रेगुलेटरी फाइल, फाइलिंग के मुताबिक इस IT firm को वित्त वर्ष 2019-20 की चौथी तिमाही में तीन हज़ार एक सौ चौवन करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ है। TCS, HCL technology, Wipro, Infosys. सही ऑप्शन है option B HCL technology. HCL technology को रेगुलेटरी फाइलिंग के मुताबिक IT firm HCL technology को वित्त वर्ष 2019-20 की चौथी तिमाही में तीन हज़ार एक सौ चौवन रुपये का मुनाफा हुआ है, जबकि पिछले वर्ष मुकाबले, पिछले वर्ष के मुकाबले इस अवधि के दो हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़ रुपए के मुकाबले बाईस दशमलव आठ फीसदी ज़्यादा है। दसवां एवं अंतिम प्रश्न, हिंदुस्तान यूनिलीवर ब्रिटेन को यूनिलीवर को ब्रिटेन की हार्दिक बनाने वाली कंपनी जीएसके हार्ड डिस्क होना चाहिए, कितने कितने करोड़ रुपए में अपनी पूरी हिस्सेदारी बेच दी है? हिंदुस्तान यूनिलीवर को ब्रिटेन की हार्दिक बनाने वाली कंपनी जीएसके ने कितने करोड़ रुपए में अपनी पूरी हिस्सेदारी बेच दी है? सही ऑप्शन ऑप्शन बी है पच्चीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए। ब्रिटेन की ग्लैक्सो स्मिथ स्मिथ क्लाइन हिंदुस्तान यूनिलीवर में अपनी पूरी 5.7 परसेंट हिस्सेदारी करीब 3.35 बिलियन डॉलर के शेयर बेच रही है। ये दसवां एवं अंतिम प्रश्न था। उम्मीद है आप सबको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद मित्रों।